13 नवंबर धनतेरस पर चार सबसे बड़े शुभ मुहूर्त। कुंभ राशि, सोना और चांदी की होगी बरसात। कार्तिक कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि को धन्वंतरी जयंती है। इस दिन धन त्रयोदशी और धनतेरस मनाया जाता है। मान्यता है कि समुद्र मंथन के दौरान आज ही के दिन धन्वंतरी देव अमृत कलश के साथ प्रकट हुए थे। इनका पूजन करने से आरोग्यता की प्राप्ति होती है। इस दिन धातु की वस्तुओं की खरीदारी सुख संपन्नता का कारक माना जाता है। आचार्य ए के मिश्र बताते हैं कि इस वर्ष त्रयोदशी तिथि का शुभारंभ गुरुवार 12 नवंबर की रात नौ बजकर तीस बजे से शुरू होगा, जो कि शुक्रवार 13 नवंबर की संध्या करीब 6 बजे तक रहेगी। इसलिए 12 नवंबर की रात नौ बजकर तीस बजे के बाद से धनतेरस को लेकर खरीदारी की जा सकती है। 12 नवंबर को खरीदारी के लिए शुभ मुहूर्त रात साढ़े ग्यारह बजे से एक बजकर सात मिनट तक रहेगी और रात दो बजकर पैंतालीस मिनट से अगले दिन सुबह पांच बजकर सत्तावन मिनट तक है। वास्तव में धनतेरस में उदयकालीन तिथि लेना श्रेयस्कर माना जाता है, जो कि शुक्रवार को 13 नवंबर को है। 13 नवंबर को खरीदारी के लिए शुभ मुहूर्त सुबह पांच बजकर उनसठ मिनट से लेकर दस बजकर छह मिनट तक रहेगी। साथ ही ग्यारह बजकर आठ मिनट से लेकर दोपहर के बारह बजकर इक्यावन मिनट तक रहेगी। दीवा जो कि तीन बजकर अड़तीस मिनट से संध्या पांच बजे तक रहेगी। दोस्तों, आपकी राशि के अनुसार धनतेरस के दिन किस तरह की खरीदारी करनी चाहिए, तो चलिए जानते हैं। सबसे पहले आप सोना खरीद सकते हैं, साथ ही चांदी भी खरीद सकते हैं और इस दिन कोई फिक्स डिपॉजिट भी आप रख सकते हैं। इन तीनों काम को आप इस दिन कर सकते हैं, लेकिन वाहन की खरीदारी बिल्कुल भी ना करें, यह आपके लिए नुकसानदायक साबित होगा। तो दोस्तों, ज्योतिष गणना के अनुसार आज हम आपको कुंभ राशि के बारे में बताने वाले हैं। 13 नवंबर यानी कि धनतेरस के दिन कुंभ राशि पर सोना और चांदी की बरसात होने वाली है, यानी कि आप इस दिन सोना और चांदी की खरीदारी जोरों शोरों से करेंगे। दोस्तों, ऐसी कुछ महत्वपूर्ण बातें हमारे चैनल पर देखने को मिलेंगे, तो हमारे चैनल Trending Rashifal को सब्सक्राइब जरूर करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के संग शेयर करना बिल्कुल भी ना भूले। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं इस दिन आप किस तरह से फायदेमंद रहेंगे उसके बारे में। आपको बहुत कुछ मिल सकता है। आप कोई जमीन या मकान खरीदने का विचार मन में बना सकते हैं। अपना निवास स्थान बदलने का विचार आपके मन में आ सकता है। परिवार के लोगों या मित्रों से निवेश के कोई अच्छे सुझाव आपको मिल सकते हैं। आपका झुकाव अध्यात्म की ओर होगा। आपको अपने दायित्वों के प्रति खास ध्यान देना होगा, अन्यथा आपके उच्च अधिकारियों द्वारा आपके लिए कोई समस्या खड़ी की जा सकती है। रोजमर्रा के कार्यों में आपको पूरी तरह सफलता मिलेगी। आप कुछ काम अपने मन के मुताबिक करना चाहेंगे, लेकिन आपको इसका मौका कम ही मिलेगा। ऑफिस और कार्यक्षेत्र में जो काम बहुत मुश्किल लग रहा था, आप अपने प्रयासों द्वारा उसे काफी सरल बना लेंगे।
आपके मन में किसी ऐसे काम की योजना बन सकती है जो आपको काफी प्रसिद्ध कर दे। किसी भी प्रकार का निर्णय लेने से पहले अच्छी तरह विचार कर ले। अधिक जोखिम लेना आपके लिए हानिकारक हो सकता है। दोस्तों, अगर हम ध्यान में रखने वाली बातों के बारे में बात करें तो आपके मन में किसी कार्य को करने की इच्छा हो सकती है। जो चीजें आपके लिए जरूरी है उनके लिए आप किसी से कोई समझौता नहीं करेंगे। व्यापार में साझेदार और जीवन साथी से यदि कोई खटपट चल रही है तो आप उसे सुलझाने का प्रयास करें। दिन अच्छा है, आपको अपने प्रयासों में सफलता मिलेगी। दूसरों की किसी बात पर कोई टिप्पणी ना करे। की जाने वाली खरीदारी को कुछ समय के लिए टाल दे तो यह आपके लिए अच्छा होगा। किसी से कोई विवाद या फिर वादा करने से पहले अच्छी तरह से सोच विचार कर ले। अगर हम धनराशि फल की बात करें तो कोई रहस्यमय व्यक्ति या रोमांटिक रिश्ता आपकी नींद उड़ा देगा। विवाह का भी योग बन रहा है। किसी भी विषम परिस्थिति में शारीरिक संयम बनाए रखें और हर प्रकार के डर को मन में ना आने दे। जल्द ही आपका हर स्वप्न पूरा होगा, बस थोड़ा संयम रखें। आप कुछ कामों को लेकर सही निर्णय नहीं ले पाएंगे। यह दिन महत्वपूर्ण निर्णयों और करियर परिवर्तन के लिए अच्छा नहीं है। आप कुछ ऐसे काम भी करेंगे जिनके बारे में आप लंबे समय से सोच रहे थे। सपने और विचार कभी भी कुछ नहीं देते जब तक आप उन्हें पूरा करने के लिए कड़ी मेहनत नहीं करते। अगर हम करियर राशिफल की बात करें तो आप अपने लक्ष्य को लेकर थोड़े तनावपूर्ण रहेंगे। आपके शांत रहने में ही आपकी भलाई है। सभी की जिंदगी में बुरा वक्त आता है, लेकिन जरूरी बात यह है कि आप उसका सामना कैसे करते हैं। बहस में पड़ने के बाद आपको एहसास होगा कि बहस में जीतने से ज्यादा अच्छा होगा कि अपनी अच्छी छवि बनाना। अगर हम लव राशिफल की बात करें तो मानसिक तनाव और द्वंद्व के कारण आप बेचैन फील कर सकते हैं, किंतु दादी, नानी या अन्य बुजुर्गों का सहयोग आपको राहत प्रदान करेगा। प्रेम संबंधों के लिए यह दिन मध्यम है, जिसमें रोमांस सुख की भी संभावना है। आप अनिश्चितता का अनुभव कर सकते हैं। अपनी महत्वाकांक्षी प्रवृत्ति को सुने और बड़ी योजनाओं को पूरा करें। इसमें आपको सबकी मदद मिलेगी। अपने चार्म का प्रयोग करें। कार्यस्थल में नए दोस्त बनाएं। आपको प्रेम के लिए कम समय मिल सकता है, लेकिन आपकी रोमांटिक लाइफ शांति और सुकून भरी रहेगी। अगर हम स्वास्थ्य राशिफल की बात करें तो कोशिश करें कि आप दबाव में ना रहे। हो सकता है किसी चीड़ को लेकर टेंशन में आ जाए। अगर आपको ब्लड प्रेशर जैसी समस्या है तो खुद को आराम करने का समय दें ताकि इसका आपकी सेहत पर बुरा असर ना पड़े। तो दोस्तों, यह थी कुंभ राशि के बारे में। अब बात करते हैं दिवाली पर कर लिए ये चार काम तो शनि दोष से तुरंत मिलेगा आराम।
हिंदुओं के सबसे बड़े त्योहार यानी कि दिवाली का महापर्व में अब महज कुछ ही दिन बच चुके हैं। इस बार दिवाली जो कि 14 नवंबर को आ रही है, इस दिन शनिवार और शनिवार होने के साथ ही दिवाली के दिन शनिचरी अमावस्या का भी योग बन रहा है। यह दिवाली साढ़े साती से पीड़ित लोगों के लिए बेहद खास हो सकती है और अगर आप साढ़े साती से छुटकारा पाना चाहते हैं तो आपको हम कुछ उपाय बताने वाले हैं जो आपको दिवाली के दिन करने होंगे। इन उपायों से माता लक्ष्मी की कृपा भी आप पर बनी रहेगी। तो आइए जानते हैं उन उपायों के बारे में। पहला है, माता लक्ष्मी को करे प्रसन्न। ज्योतिष शास्त्र में इस बात का उल्लेख मिलता है कि अगर कोई व्यक्ति दिवाली के दिन अपने द्वार पर आए किसी व्यक्ति को वस्त्र, अनाज, भोजन आदि दान करता है तो इससे उस व्यक्ति पर माता लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। साथ ही शनि दोष से छुटकारा भी मिलता है। हालांकि दानी व्यक्ति को इस बात का विशेष ध्यान रखना चाहिए कि उन्हें यह काम सूर्यास्त से पहले ही करना है। दिवाली की संध्या पर ऐसा करने से परहेज करें। अगला है, पीपल पूजन से मिलेगा यह लाभ। बताया जाता है कि दिवाली के दिन पीपल के पूजन का विशेष महत्व है। पीपल के पेड़ को दिवाली के दिन पांच विभिन्न प्रकार की मिठाइयों के साथ तिल अर्पित करें। वहीं पानी में गुड़ या खांड मिलाकर पील के पेड़ को चढ़ाए। इस उपाय से धन का मार्ग प्रशस्त होने के साथ ही साढ़े साती के प्रभाव में भी कमी आएगी। अगला है, शनि दोष से मुक्ति के लिए करें यह उपाय। अगर आप शनि दोष से छुटकारा पाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको दिवाली के दिन साबुत नारियल को लेकर उसके मुंह को ऊपर से काट देना चाहिए। अब उसमें चीनी और आटा भरकर नारियल का मुंह बंद कर दे। अब इस नारियल को ऐसे स्थान पर जमीन के नीचे दबा दे जहां चींटियों का वास हो। ऐसा कहा जाता है कि जब तक चींटियां इसे खाती रहेगी तब तक आपकी साढ़े साती से सुरक्षा होगी। अगला है, बनी रहती है शनिदेव की कृपा। दिवाली महापर्व पर शनि कवच का पाठ करना काफी शुभ होता है। इस बार दिवाली शनिवार को आ रही है, ऐसे में इसका महत्व और भी बढ़ जाता है। अगर आप ऐसा करते हैं तो शनिदेव की कृपा आप पर बनी रहेगी। बता दें कि अगर आप शनि कवच नहीं पढ़ पाते तो आपके लिए इसके स्थान पर शनि स्तोत्र का पाठ भी फायदेमंद साबित होगा। तो दोस्तों, यह थे कुछ उपाय जो कि दिवाली पर करने पर शनि दोष से तुरंत छुटकारा मिलता है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर करेगा, साथ ही हमारे चैनल Trending Rashifal को सब्सक्राइब करेगा। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।